सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भर नमस्ते मेरा नाम है प्रतीवा चुहान आप सभी का सुआगत करती हूं प्रतीवा जब्लोग्स पर उमीद करती आप अपने घरों में स्वस्त और व्यस्त होगे तो मैं वेग्दम से बढ़िया हूँ तो चलो जी आज के दिन की शुर अप्टीक होई है तो इनको साब करना पढ़ रहा है तो यह और चाहए तो फिलों दूल पर लिए तो उधर वाले में तो कर दिये हैं अब ये वाला राह हुआ है तो उसके बाद आगे इधर को नमस्ते तो अभी यहां पर भर रहे हैं जिम टंकी को तो इधर मिले जी दादा तो दादा भी अपने काम में व्यस्त है कि अ प्रोब्ड़र है कुछ थे कैन साभाए है कि की तो दादा का गाम होता है जी सुबह-सुबह सब्जीयों मैं पानी डालना तो यहां पह लगाए हुए जी टोमाटर तो देखेजी अब टोमाटर लगना भी शुरू हो चुके हैं मैं आपको सब से तोमाटर का साइथ कुछ इतना बढ़ चुका है तो सामने है जी कद्दू तो उदर को पीचे पीचे के कद्दू लेवाए हुए है तो आज इस नई फश्रारत करी हुए है रात की वो भी मैं आप सभी किता शेयर करूंगी तहां भाग रहे हैं भाग गया रोटी लेके देखो कहां पर पहुंच चुका है नहीं ले जाते हम वही मैं लेके आई हूं तेरे लिए अब खाएगा जी यहां पर अभी तो मेरे को द देखेगा ना तब तक तो तो दोस्तों अभी जा रही हूं जी मैं तिलाब की सफाई करने तो आजकल जैसे बहुत ही ज्यादा सुका बड़ा हुआ है बोलते हैं कि अगर हमको फ्रकी सफाई करेगी तो बारिश होगी वह भी सकता है वह तो लग जाएगा पता आप सब इको बड़ी ए लग रहे हैं नहीं मभी नहीं हो दूप भी लगई तेरे को यह तो है ना एक ही काली ओ उपर से ओर जादा हो जाने है उन्हीं काली को अच्छे चली बहुत है दाचिली बहु है द्राटि गास काटना हो ना शायद तब में दादी का में इट कर देगी दादी बह तो दोस्तों ये है जी तिला आप तो देखे जी आज कल कितना ज्यादा सुका पड़ा हुआ है तो देखे जी इसमें लगा हुआ जी घास तब सभी मही लाए लग चुकी है जी घास की सभाई करने झाल देखे जी र niño मही कितना है जी जी त。 तेखे जी इधा जला दी है जी आख जितना भी नीचे घास ता तो सभी घास लेके आ रहे है और इधा जला रहे है असकर राम असकर तो दोस्तो यह तो बिल्कुल नी देख रहा बड़ा ही नूर मारा है मेरको असकर असकर तो दोस्तो अभी चली हुई है जी हवा तो देखे जी कितनी इतारते चली हुई है चुँआ तो अभी क्षिय चली हुई है जी बहुत जादा तेज होँई है यहां पर है शक्कर भाडे का पेड़, यह हमारा पेड़ है, तो देखें, यहां पेगी रहे हुए शक्कर भाडे, यह पक चुगे है, और यह हवा इतने जादा लगी हुए ना क्टिकुपर से छुद लिचे गिल रहे है, हुआ को पेड़ में जाने की कोई भी ज़रूरत तो देखे जी इधर निकार रहे हैं जी घास तो हवा तो रुखने का नाम बिलकुल भी नहीं ले रही है तो पर ऐसा है कि जो पेडु के भी जैसे इदर को थोड़ी कम हवा आँ रही है पेडु के नीचे वैसे हवा नहीं है इत्वी उपर-उपर से हवा जा रही है तो यहाँ पर निकाल दिये है जी घास के पाँच पूड़े तो अब लग चुके है है जीहां पे बिहने हैं मैं तो जब तब मम्मी की हमें घहासे हैं थो तब तस में बीदे पहुं जाती हूं तक निकाल जी इतर शकत कर बाए तो यह पेड़ भी वैसे अच्छी जगा नहीं लगा है यह लगा हुआ है जी थोड़े थोड़ा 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 धांक जैसे मैं मैं आपको बताती हूं तो दोस्तों देखो यह लगा हुआ जी वहां पर वहां के लिए चलने के लिए थोड़ा ख्राब सा है तो तो देखें जिदर ममी लगे हुए जी डंडे से इनको जालने नीचे तो मैं इनको उठाउंगी जी यहां से क्योंकि इस में ना ऊपर नहीं जा सकते आ गया क्योंकि यह इसमें है जी कांटे हवा भी है तो ममी डंडे का सहरा लेकर नीचे गिरा रहे हैं तो देखे जी औसकर भी बैठा हुआ है तो अभी ये करा है जी अभी खाने का वेट तो अभी यही पई बैठा होता है तो यहां से जहां करा होता है जी अंदर अंदर की और तो देखे जी यहां पे जलाए होती जी अभी तक आग तो इसी के उपर मैं अगर रही हूँ जी मैं बटू रहे तो देखे जी पिछे चुले में कहां तक आग है तो चलो जी इदह निकल चुका है जी डिनर डिनर में है जी आज कड़ी की सबजी और चावल तो दादी तो आज डिनर नहीं कर रहे हैं तो दादा बैठ चुके है जी खाने और साथ साथ है जी मम्मी मम्मी भी लग चुके है तो यह है जी प्याज यह है जी हमारे अपने ख सब्सक्राब है तो दोस्तों कि अभी देख रहे हैं जी हम सेरियल तो यह है जी उर्ने की आशा तो म्मीड ची सुछ हम्हें recipients कैसे उढते हैं इसे हमें एक सीख मिलेगी कि हमारे आशा कैसी उड़ेगी तो दोस्तों इसी के साथ करते है जी आज के व्लॉग को यहीं पर ये एंड औरा मिलते है जी हम नेक्स टे नेक्स व्लॉग के साथ अब तक खली बबाई आप मेरे चैनल को लाइक करें अपने दोस्तों साथ शियर करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें पबगाईस